Hi friends, welcome to AbidasKitchen. आज मैं आपके लिए लाई हूँ बिहार की फेमस रेसिपी पनीर खुरमे की। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। अगर रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स फिर शुरू करते हैं।
तो यहाँ पे मैंने ये बाज़ार का 200 ग्राम paneer ले लिया है। आप घर का या बाज़ार का कोई भी paneer ले सकते हैं। ⅓ कप मैंने लिए चीनी और दो इलायची को मैंने क्रश करके डाल दिया है। इलायची ऑप्शनल है। इस रेसिपी को हम कुकर में बनाएंगे, तो इसके लिए मैंने कुकर चढ़ा दिया है और इसमें मैं डाल दूंगी करीब सवा कप पानी। तो कुकर में बनाने के लिए सवा कप पानी काफ़ी है, लेकिन अगर आप पतीले में बना रहे हैं तो यही पानी आपको चार कप डालना पड़ेगा। तो पानी डालने के साथ ही हम इसमें डाल देंगे चीनी और साथ में ही डाल देंगे इलायची पाउडर। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ हमारे चीनी और पानी को हम बॉईल होने के लिए रख देंगे और दूसरी तरफ हम अपने paneer के पीसेस कर लेते हैं। तो यहाँ पे paneer के पीसेस जैसे भी आपकी इच्छा हो, जो भी शेप आप देना चाहें, मैं सिंपल क्यूब में इसे काट रही हूँ। तो लीजिए हमारे paneer के पीसेस हो गए हैं और इतनी देर में हमारा पानी भी बॉईल हो गया होगा। चलिए उसे देख लेते हैं। तो ये देखिए पानी बहुत अच्छे से बॉईल हो गया है। अब हम इसमें अपने paneer के पीसेस को ऐड कर देंगे। तो पीसेस ऐड करने के बाद हम इसका ढक्कन लगा देंगे। ध्यान रखेंगे कि हम इसमें सीटी नहीं आने देनी है, बस प्रेशर बनाने तक हमें फ्लेम को हाई पे रखना है। जैसे ही प्रेशर बन जाएगा हम इसका फ्लेम जो है बिल्कुल स्लो कर देंगे और इसे 30 मिनट के लिए इसी तरह स्लो फ्लेम पे प्रेशर में पकने देंगे। तो ये देखिए 30 मिनट बाद इसका प्रेशर भी ख़त्म हो चुका है। ये देखिए तो paneer हमारा अभी रेडी नहीं हुआ है। हम फिर से गैस की फ्लेम को ऑन करेंगे और इस जो हमारा सिरप है, ये शुगर सिरप, इसको थोड़ा और हमें थिक करना है। अभी तो बिल्कुल ये पानी जैसा है ना, तो जब ये थिक हो जाएगा तो बहुत अच्छी सी कोटिंग कर लेगा ये हमारे paneer के पीसेस पे। तो बस पाँच से सात मिनट के लिए हम इसे हाई फ्लेम पे इसी तरह से पकने देंगे। हमें इसे ज़्यादा छेड़छाड़ नहीं करनी है, बहुत सॉफ्ट होता है इस टाइम। तो देखेंगे आप पाँच से सात मिनट में ही हमारा जो ये शुगर सिरप है ये थिक हो जाएगा। वैसे ही मिठाई बिहार में बहुत फेमस है, तो जब बिहार जाना हो पाता था तभी हम लोग ये मिठाई खा पाते थे। बच्चों को यहाँ ये मिठाई मिलती ही नहीं थी क्योंकि यहाँ ये मिठाई बनाई ही नहीं जाती है। तो मैंने वहाँ पे पूछा उनसे कि इसे सिंपल तरीके से हम घर में कैसे बना सकते हैं, तो बस उन्हीं का तरीका आप लोगों के साथ में शेयर कर रही हूँ मैं। तो ये देखिए हमारा जो शुगर सिरप है बहुत अच्छे से थिकर हो गया है। बस अब हम इसको छान लेंगे। तो paneer के पीसेस को शुगर से अलग करने के लिए यहाँ पे मैंने एक छन्नी रख दी है और इसमें हम इन सभी को शुगर सिरप के साथ डाल देंगे। तो जो शुगर है कम से कम दस पंद्रह मिनट में ही सारा छन के साइड में हो जाएगा।
तो बस 15 से 20 मिनट के लिए हम इसको ऐसे ही छोड़ देंगे जिससे कि ये ठंडा भी हो जाए। अभी हम इसे छुएंगे नहीं क्योंकि ये गर्म है और बहुत सॉफ्ट भी है। तो देखिए 10 से 15 मिनट बाद इसको मैंने ठंडा कर लिया है, ये बहुत बढ़िया से सेट हो गया है। तो हमारा पनीर खुरमा बनके तैयार हो गया है। बिल्कुल सिंपल ingredient थे, ingredient ये कहिए आप हैं ही नहीं, मतलब दो ही ingredient हैं, एक sugar है, दूसरा paneer है हमारा। फ्लेवरिंग के लिए मैंने इसमें इलायची पाउडर डाली है, आप चाहें तो और भी फ्लेवर के साथ इसको ट्राई कर सकते हैं। लाइक आप इसमें वनीला एसेंस डाल सकते हैं, रोज़ सिरप डाल सकते हैं, उससे खुशबू और टेस्ट इसका और अलग आएगा। ये देखिए हमारा पनीर खुरमा कितना जूसी बना है अंदर तक। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए और कमेंट में मुझे बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। मिलते हैं फिर किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।